जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। If India does not come to Pakistan for the Champion Trophy 2025, we will qualify Sri Lanka.
कर लो, कर लो, कर लो। अभी हम भी बोल रहे हैं, <laughs> हमारे जय साहब बोले या ना बोले उसका तो हमें कोई पता नहीं है कब बोलेंगे, लेकिन आपको क्वालिफायर Sri Lanka को करना हो कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
चलो, हाँ, हम्म, हम्म,
एक साल नहीं खेलेंगे भाई, क्या फर्क पड़ेगा? चैंपियन ट्रॉफी खेलना जरूरी नहीं है कि आपको खेलनी ही खेलनी है, नहीं आना है तो नहीं आना है।
हाँ, हाँ।
तो चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं, आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों ये बड़ा सीरियस मामला है कि बहुत हो गया भाई, हिंदुस्तान के नखरे अब हमारे सामने नहीं चलेंगे। लेकिन भाई ये मसला आज फिर खड़ा हो गया है। अगर 2025 चैंपियन ट्रॉफी में हिंदुस्तान आना चाहता है तो वेलकम, अगर नहीं आना चाहता है तो हम किसी भी दूसरे देश को हिंदुस्तान की जगह क्वालिफाई करवा के उसे चैंपियन ट्रॉफी 2025 की खिलवाएंगे Pakistan के अंदर। बाढ़ में जाए, हिंदुस्तान की इतनी औकात भी नहीं है कि वो इतने नखरे दिखा रहा है कि हम Pakistan नहीं जाएंगे। देखिए यार, ये मसला एशिया कप में भी हुआ था और आपको पता है कि हिंदुस्तान गया नहीं एशिया कप में। अब दोस्तों चैंपियन ट्रॉफी के लिए बीसीसीआई ने रिसेंटली दोस्तों जो है खुल्लम खुल्ला कह दिया है फाइनली डिसीजन कि हम Pakistan नहीं जाएंगे। ना जाने के बहुत सारे रीजन है। Pakistan ने दो तीन बातें की है कि एक तो Pakistan की इतनी औकात नहीं है हिंदुस्तान की कि वो बोले कि हम नहीं जाएंगे, हम अपने प्लेयर्स को नहीं भेजेंगे। तो भाई उसके रिप्लाई में हम आपसे इतना कहना चाहते हैं कि हिंदुस्तान के एक प्लेयर, सिर्फ एक प्लेयर की अगर हम बात करें तो आपके पूरे देश से उसकी औकात ज्यादा है। पैसों पे हम नहीं तोल सकते, पैसों के साथ हम कंपेयर नहीं कर सकते कि एक प्लेयर की औकात जो है बिलियन ट्रिलियन डॉलर की है। भाई अगर एक प्लेयर को भी Pakistan के अंदर कुछ होता है तो भाई आप तो बोलोगे कि चलो हम इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर देंगे, हम कमेटी बिठा देंगे, हम ढूंढ रहे हैं किसने किया है ये। लेकिन भाई फिर हिंदुस्तान का क्या होगा? सबसे बड़ी बात तो यह है, आपके देश में ना पीएम सेव है, ना सीएम सेव है, ना सिविलियन सेव है। आपके लीडर तक जेल में पड़े हुए हैं, कहीं पे भी घुस जाते हैं। यहां तक कि चाइनीज इंजीनियर जो है हर रोज टारगेट हो रहे हैं आपके देश में। तो भाई ऐसे हालत में प्लेयर कैसे आ सकते हैं? देखें यहां पर Pakistan बोलता है कि ये फाइनल बात है, अगर हिंदुस्तान ने आना है तो आइए, अगर नहीं आना है हम किसी और देश को क्वालिफाई करवा देंगे। भाई करवा लो, हिंदुस्तान तो पहले भी बोल चुका है बीसीसीआई कई बार बोल चुका है कि हम ये जो बड़े बड़े आईसीसी के जो इवेंट होते हैं, जैसे एशिया कप हो गया या वर्ल्ड कप हो गया, बीसीसीआई कई बार बोल चुका है कि हम इन इवेंटों में बड़ी जो है मजबूरी के साथ Pakistan के साथ खेलते हैं, नहीं तो हम वहां भी ना खेले Pakistan के साथ। और रही बात हिंदुस्तान की, तो भाई 2025 चैंपियन ट्रॉफी में हिंदुस्तान जब एक बार बोल देता है ना, वो कभी यूटर्न नहीं मारता। Pakistan अपनी बातों से कई बार यूटर्न मार लेता है कि हम नहीं आएंगे तो नहीं आएंगे भाई। और इतनी बड़ी तकलीफ, देखिए न्यूजीलैंड की टीम Pakistan आई हुई है, आपको पता है कि पूरा शहर जहां जहां मैच हो रहा है, चाहे कराची में हो रहा है, रावलपिंडी में हो रहा है, पूरा शहर जाम है। उस दिन छुट्टी दी जा रही है लोगों को, जो है स्कूल बंद, कॉलेज बंद, हॉस्पिटल बंद, रोड बंद, भाई हर जगह जो है उन लोगों ने वो लगा दिए, क्या बोलते हैं जब रास्ता बंद करते हैं, और सारी जगहों को बंद करके भाई इतना अजाब में क्यों हो मेरे दोस्त? आपका देश इस लायक नहीं है कि आपके देश में कोई बड़ा इवेंट हो सके, कोई चैंपियन ट्रॉफी हो या एशिया कप हो, आप यूएई में करवा लो। और रही बात आप ये चाहते हो कि आप पैसे कमाओ, तो भाई पैसे भी तो नहीं कमा रहे आप। अभी आप रिसेंटली पीएसएल खेल के आए हो जिसमें आपको उल्टा जेब से 25-30 करोड़ रुपए नुकसान हुआ है, तो फायदा क्या है भाई अपने देश में करवाने का? और भाई मेरे को लगता है कि अफगानिस्तान जो है उनको भी नहीं जाना चाहिए चैंपियन ट्रॉफी में। लेकिन उससे पहले एक न्यूज और है मेरे पास, अभी सीरीज खेलने के लिए टी ट्वेंटी की सीरीज जो है Pakistan क्रिकेट बोर्ड ने कई अरसे से अफगानिस्तान को बोल रहा है सीरीज खेलने का, लेकिन अफगानिस्तान ने अभी तक जो है जवाब नहीं दिया Pakistan को कि हाँ हम आपके साथ खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। बिल्कुल सच्ची खबर है, लेकिन अगर आप मेरे से पूछे तो अफगानिस्तान को खेलना चाहिए सीरीज Pakistan के साथ, लेकिन अफगानिस्तान के क्रिकेट बोर्ड ने अभी तक Pakistan क्रिकेट बोर्ड को जो है जवाब नहीं दिया कि हाँ हम आपके साथ वर्ल्ड कप से पहले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है उससे पहले हम आपके साथ सीरीज खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। लेकिन Pakistan कई बार अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बोल चुका है कि सीरीज का टाइम रखो, सीरीज होना चाहिए। देखो यार अभी हालत ऐसी है Pakistan की कि भाई वहां पे कोई भी खेलने का जो है वो दिल नहीं करेगा किसी का भी। और रही बात हिंदुस्तान की, तो हिंदुस्तान तो कभी भी Pakistan नहीं आएगा। आप हिंदुस्तान आए तो उसमें कोई शक नहीं, आप जो है वर्ल्ड कप में आ गए, वनडे वर्ल्ड कप में कोई परेशानी नहीं थी, हर जगह आराम से जा रहे थे आ रहे थे, जो नॉर्मल सिक्योरिटी सबको मिली थी वो आपको भी मिली थी, ना ग्राउंड में मसला था, ना होटल में मसला था, ना देश में मसला था, आप घूमे फिरे। तो भाई Pakistan में क्या ऐसा हो सकता है? क्या एक चैंपियन ट्रॉफी खेलने के लिए क्या टीम झेल जाएगी?
यानी कि कहने का मकसद ये, आप जिस होटल में ठहरे हैं उसके आसपास आजू बाजू में भाई आर्मी वाले खड़े हुए हैं। और फिर रही बात यार, आखिर हिंदुस्तान की टीम Pakistan आए क्यों? अभी रिसेंटली आपके आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने कहा था पाकिस्तानी टीम को कि पूरी दुनिया से हारना हिंदुस्तान से मत हारना। ये तो कुल्लम कुल्ला दुश्मनी हुई। आप पॉलिटिक्स को जो है वो क्रिकेट में मिक्स कर रहे हो, सियासत को आप स्पोर्ट्स में लेके आ रहे हो। ये पहली बार नहीं, कई बार लेके आ चुके हो। आपके पीएम जो है जो क्रिकेट पे बात करते हैं उल्टे सीधे, आपके जो है सीएम वगैरह बात करते हैं कि बोलते हैं कि ये जीत है, Pakistan की जीत है, इस्लाम की जीत है। तो भाई ऐसी हालत में हिंदुस्तान न कभी Pakistan जाएगा और मेरे को नहीं लगता कि जो है ये चैंपियन ट्रॉफी Pakistan में होने वाली है, क्योंकि इनके ग्राउंड्स की भी हालत काफी ज्यादा खराब है। आईसीसी की जो डेलीगेशन टीम आई थी उन्होंने रिजेक्ट कर दिए थे। उन्होंने कहा अगर आप बनवा सकते हो तो बनवा लो, नहीं बनवा सकते तो भाई हम कहीं और पे करवा लेंगे। लेकिन फिर इन्होंने टेक्निकल टीम मंगाई थी। अच्छा बताओ, ग्राउंड बनाने के लिए टेक्निकल टीम हिंदुस्तान से मंगवा रहे हैं और फिर उसी देश को बोले कि आओ यार यहाँ पे हमारे साथ क्रिकेट खेलो। भाई आपकी औकात नहीं है किसी चीज को होस्ट करने की या होल्ड करने की, तो भाई इससे अच्छा है कि किसी और देश में करवा लो। अगर ज्यादा उतावले हो रहे हो हिंदुस्तान के साथ खेलने के लिए तो फिर वही पुराना रूटीन है। हिंदुस्तान के जो मैचेस होंगे वो या Sri Lanka में होंगे या फिर यूएई में कहीं पे भी रखवा दो, नो टेंशन। तो लव यू दोस्तों, अगर आप लोगों को कुछ बोलना है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। लेकिन भिखारियों को फाइनली रिप्लाई मिल गया बीसीसीआई से कि हम नहीं आएंगे भाई Pakistan खेलने के लिए। तो लव यू दोस्तों, मिलता हूं अगली वीडियो में। Bye bye.
थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। वर्ल्ड कप के पहले लास्ट वाली हमारी जो चैंपियन ट्रॉफी थी, जो उस चैंपियन ट्रॉफी में उस समय ये बात जहन में आ रही थी, तभी हम मैंने बोला था कि 2025 हो या कोई भी हो, भारत कभी Pakistan में जाके खेलेगा नहीं।
हाँ। नहीं।
आ गया भाई रिजल्ट। अब आप बोलियो दोस्तों, मैंने आपको प्रॉमिस किया था मैं वीडियो लेके आऊंगा, अब आ गया।
हम्म। हाँ, अभी बीसीसीआई ने स्ट्रिक्टली मना कर दिया, नहीं जाना मतलब नहीं जाना।
हाँ, पहले भी मना ही किया था, अभी नहीं।
हाँ, पहले ही मना ही किया था तभी अ,
बट ये मतलब क्या बोलते हैं, हर बार Pakistan बोलता रहता था हमारे साथ क्या प्रॉब्लम फलाना, बट ये सुनते रहते।
हम्म।
बट उस समय ही बोल दिया था, जब पहले ही बात हुई थी, जब ये Sri Lanka वाला मामला हुआ था, उस समय से डिसाइड कर ले कि Pakistan खेलने जाना ही नहीं।
हम्म।
और दूसरी बात, चलो ये किसी और टीम को वो क्वालिफाइड कर ले तो क्या फर्क पड़ेगा भाई भारत को?
हाँ।
आप क्या समझ रहे हो? ये लोग ये कहते हैं कि भारत की अब इतनी औकात नहीं है कि हमें भी मना कर दे यहाँ खेलने।
हम्म।
तो देखो भारत की औकात है या नहीं है वो बात की बात है। पहली बात यह है कि Pakistan खेलने नहीं आना है, ये पक्का है, और कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
ना, नहीं आना।
भारतीयों पर कोई उंगली नहीं उठाएगा, उंगली उठेगी तो Pakistan पे उठेगी, उसका कोई आप टेंशन मत लो।
हम्म। हाँ।
दूसरी बात है कि आप देख लेना, ये बोल रहे हैं ना हम दूसरी टीम को क्वालिफाइड कर लेंगे फलाना ढिमकाना, ये मजबूर हो जाएंगे कि भारत खेलेगा और भारत कोई और कंट्री में खेलेगा। तो लास्ट चैंपियन ट्रॉफी खेली गई थी ना, वैसे ही बिल्कुल Sri Lanka या तो कोई भी कंट्री हो, यूए है, कोई भी कंट्री में खेली जाएगी, लेकिन Pakistan में नहीं।
हाँ, जो Sri Lanka में हाँ हम्म।
अभी न्यूजीलैंड का जो टी ट्वेंटी सीरीज चल रहा है Pakistan में, उसमें ये लोग पूरा सिटी ही बंद कर रहे हैं, तो उसका मतलब देख लो।
हाँ, बोलो।
तो फिर भी इन सीरीज के बीच में ही धमकी आ चुकी है, ठीक है। अब तो न्यूजीलैंड की टीम को सोचना है कि आगे खेलना है या नहीं, धमकी आ चुकी है बिल्कुल।
हाँ कि बिस्तरा पटला पैक करके घर।
अदरवाइज मेरे को लग रहा है कि निकल भी ले, फिर देखते हैं
हाँ फिर ये लोग का कोई भरोसा नहीं होता।
बिल्कुल। बाकी दोस्तों वीडियो कैसी लगी comment में लिखकर जरूर बता दीजिए। फिलहाल आपसे विदाई ले रहे, लेकिन मिलेंगे और एक नई वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।